नारायण नारायण, आज हम पढ़ रहे हैं ज्ञान दीपक भाग दो, चतुर्थ पुष्प। श्री राम शरणम मम। आइए अब कुछ समय के लिए एकाग्र और शांत चित्त से अंतर हृदय में प्रकाश के लिए एवं तत्व ज्ञान की उपलब्धि के लिए जिस साधन पद्धति की आवश्यकता है, उस पर एक दृष्टि डालने की चेष्टा करें। यह ज्ञान दीपक प्रसंग बड़ी ही काव्यमयी भाषा में लिखा गया है। इसमें गायें, चारा, बछड़ा, दूहने वाला तथा बर्तन आदि रूप में एक लंबे रूपक की सृष्टि की गई है। इसका मुख्य तात्पर्य यह है कि हम अपने अंतःकरण को शुद्ध कैसे करें। जब तक हम अपने अंतर्जीवन में प्रकाश नहीं पा लेंगे, तब तक बाहर बहुत बड़ी उन्नति हो जाने के बाद भी हमें सच्ची शांति और सुख का अनुभव नहीं होगा। इसी संदर्भ में मन की चंचलता की चर्चा पिछले कुछ प्रसंगों में आपके समक्ष की गई। अगर गहराई से दृष्टि डालें तो मनुष्य के सुख दुख के मूल में मन का जितना बड़ा हाथ है, उतना और किसी वस्तु या घटना का नहीं है। क्योंकि यह स्पष्ट दिखाई देता है कि एक ही जैसी परिस्थिति में मनुष्य के सुख या दुख की अनुभूति में भिन्नता है। जिस प्रकार की घटना में एक व्यक्ति अत्यधिक दुखी हो जाता है, दूसरा व्यक्ति उसी घटना में इतना दुखी नहीं होता है। यदि वस्तु या घटना से ही दुख का संबंध होता तो सबके जीवन में दुख की मात्रा बराबर होती। यूँ कह सकते हैं कि मन में ही सुख और दुख की सृष्टि करने की सामर्थ्य है। मन जहाँ, मन तह जहाँ रघुबर वैदेही, बिनु मन तन दुख सुख सुधि के ही। श्री राम के वनगमन के पश्चात अयोध्यावासी जिस समय श्री भरत के साथ चित्रकूट की ओर जा रहे थे, उस समय उनको मार्ग में चलते हुए दुख की अनुभूति हो रही थी कि सुख की। जब यात्रा में चलते हैं तो जहाँ लक्ष्य के समीप का सुख होता है, वहीं मार्ग में चलने का श्रम भी होता है, थकान भी आती है, दुख भी होता है। यह पूछा गया कि अयोध्या वासियों को उस समय कैसा लग रहा था। गोस्वामी जी ने उत्तर में कहा कि अयोध्या वासियों को वस्तुतः उस समय सुख या दुख दोनों की अनुभूति नहीं हो रही थी। क्यों नहीं हो रही थी? इसका कारण यह था कि वस्तुतः उनका मन तो भगवान राम के चरणों में तल्लीन था। जिस माध्यम से दुख सुख का अनुभव किया जाता है, वह माध्यम जब था ही नहीं तो दुख सुख की अनुभूति कैसे हो? यह बात जीवन में स्पष्ट दिखाई देती है कि हमारे सुख दुख में हमारे मन का सबसे बड़ा हाथ है। रामचरितमानस तो है राम कथा पर विनय पत्रिका गोस्वामी जी की आत्मकथा है। परंतु इसकी विलक्षणता यह है कि यह शरीर की आत्मकथा न होकर सचमुच मन की आत्मकथा है। गोस्वामी जी की आत्मकथा उनके मन की आत्मकथा है, उसमें भी एक विलक्षणता है। पिछले प्रसंग में आपके समक्ष मन के कई रूपों का वर्णन किया गया था। कहीं बताया गया कि मन भौरा है, कहीं बताया गया कि मन पुष्प है या सुमन है, और इस तरह से मन के कई रूपों का वर्णन किया गया। इसका एक बहुत बड़ा और महत्वपूर्ण सूत्र अयोध्या कांड के प्रारंभिक दोहे में दिया गया है। वही दोहा हनुमान चालीसा के प्रारंभ में भी दिया गया है, जिसमें मन की तुलना दर्पण से की गई है। श्री गुरु चरण सरोज रज, निज मन मुकुर सुधार, बरनउँ रघुबर बिमल जसु, जो दायक फल चार। व्यक्ति यंत्र की तरह इस दोहे को पढ़ जाता है, पर इस दोहे का अर्थ इतना गंभीर है और वह इतने महत्व का है कि उसको हृदयंगम करने की आवश्यकता है। इसमें गोस्वामी जी ने मन की तुलना दर्पण से की है। दोहे का सरल अर्थ यह है कि गुरुजनों के चरण कमल की धूलि से अपने मन के दर्पण को स्वच्छ करके मैं भगवान श्री राम के गुणों का वर्णन कर रहा हूँ, जो चारों फलों को देने वाला है। हमारे पास देखने के दो साधन हैं, एक तो नेत्र और दूसरा दर्पण। दोनों में अंतर यह है कि यदि हम दूसरों को देखना चाहते हैं तो नेत्र दिखलाते हैं और अपने को देखना चाहें तो दर्पण दिखलाता है। बिना दर्पण की सहायता के हम अपने आप को नहीं देख सकते। हमारे जीवन की विडंबना यह है कि हम दूसरों को तो बहुत पैनी दृष्टि से देखते हैं, पर अपने आप को नहीं देखते। शरीर के संदर्भ में उल्टी बात है कि हम अपने शरीर को बहुत देखते हैं और शरीर के प्रति सावधान रहते हैं, पर अंतर जगत की समस्याओं पर हमारा कभी ध्यान ही नहीं जाता। दर्पण का कार्य बड़े महत्व का होते हुए भी उसमें दो गुण होने चाहिए, और जब मन दर्पण है तो मन में भी ये दो गुण होने चाहिए। एक तो मन चंचल ना होकर अचल हो, दूसरे दर्पण पर कोई गंदगी नहीं होनी चाहिए। मैं आशा करता हूँ कि जब मन की कथा चल रही है तो आप मन लगाकर ही सुन रहे होंगे। अगर मन की कथा में भी मन नहीं लगा तो कब लगेगा? मन यदि चंचल होगा तो भी हम अपने आप को ठीक ठाक नहीं देख पाएँगे, और मन यदि निर्मल नहीं होगा तो भी नहीं देख पाएँगे। मन की निर्मलता का बड़ा महत्व है। मानस में शरीर के और मन के रोगों की तुलना की गई। दोनों में एक बहुत बड़ा अंतर है जो हमको स्पष्ट दिखाई देता है। शरीर के रोगी को यह दिखाई देता है कि मैं रोगी हूँ, पर मन के रोगों की विडंबना यह है कि व्यक्ति यह समझता है कि सामने वाला रोगी है, मैं नहीं हूँ। दवा तो तब लेगा जब अपने आप को रोगी माने, और जब दूसरे को ही रोगी मानेगा तो यह सोचेगा कि दवा तो इसकी होनी चाहिए। हम बहुधा दूसरे का दोष देखते हैं और कहते हैं कि यह मिटना चाहिए। मन का रोगी अपना रोग न देखकर दूसरे के रोगों को ही देखता रहता है।
रामायण में अनेक प्रसंगों में इसका सुंदर संकेत है। यह बात रावण के चरित्र में तो बहुत ही स्पष्ट है। शरीर के रोगों को दूर करने का कार्य जैसे वैद्य या डॉक्टर करता है, वैसे ही मन के रोगों का इलाज गुरु करता है। गुरु ही वह वैद्य है। रावण के गुरु हैं शंकर जी और हनुमान जी शंकर अवतार हैं। इसीलिए प्रभु ने रावण के पास हनुमान जी को भेज दिया। शिष्य यदि रोगी हो जाए तो गुरु का कार्य है कि वह शिष्य के रोगों को दूर करे। जब रावण में इतने दोष आ गए तो अब आप ही गुरु होने के नाते उनको दूर करने की चेष्टा कीजिए। हनुमान जी वैद्य बनाकर लंका में भेजे गए और सचमुच हनुमान जी ने वैद्य की भूमिका का निर्वाह किया। वैद्य बताता है कि रोग क्या है, उसकी क्या दवा है और क्या खाइए और क्या मत खाइए। ये तीन बातें वैद्य बताता है। रोग बताता है, पथ्य बताता है और रोग के लिए निवारण का उपाय बताता है। हनुमान जी ने रावण को तीनों बातें बताई। रावण मोह और अभिमान से ग्रस्त है। हनुमान जी ने दवा के साथ साथ पथ्य भी बता दिया। हनुमान जी वैद्य भी ऐसे हैं कि जो बड़ी उदार प्रकृति के हैं, जो कड़े और कठिन पथ्य नहीं बताते। डॉक्टर स्वयं पथ्य भले ही ना करे, परंतु रोगी को कड़ा पथ्य बताने में उत्साह में वे बड़े उत्साही रहते हैं। परंतु हनुमान जी उदार वैद्य हैं, जो इतना कठिन पथ्य नहीं बताते कि जिसको बेचारा रोगी कर ही ना सके। हनुमान जी ने जो ही रावण को देखा तो उन्हें उसकी नाड़ी पकड़ने की भी आवश्यकता नहीं लगी। अपितु उन्होंने देखकर यह कह दिया कि तुम्हारे रोग का मूल मोह है। उसी मोह के कारण तुम्हारे जीवन में अनेक रोग उत्पन्न हो गए हैं। मोह के कारण अभिमान आ गया है। मैं चाहता हूँ कि आप अभिमान छोड़ दीजिए। बड़ी प्रार्थना के स्वर में उन्होंने कहा कि मैं यह नहीं कहता कि आप पूरा अभिमान छोड़ दीजिए, सतोगुणी अभिमान रहने दीजिए। आप पूजा पाठ करते हैं, तपस्या करते हैं तो उसका अभिमान रहने दीजिए। अगर रजोगुणी अहंकार है तो मैं उसे भी छोड़ने के लिए नहीं कहता, लेकिन आप कम से कम मेरी इतनी बात तो मान लीजिए कि तमोगुणी अभिमान को छोड़ दीजिए। मोह मूल बहुसूल प्रद त्यागहु तम अभिमान, बजहु राम रघुनायक कृपा सिंधु भगवान। निदान है कि तुम्हारे रोगों के मूल में मोह है और पथ्य है तमोगुणी अभिमान को छोड़ना, और औषधि है श्री राम का भजन। उत्तरकांड में बताया गया कि सदगुरु वैद वचन विश्वासा, संयम यह न विषय कई आसा। रघुपति भगति सजीवन मूरी, अनुपान श्रद्धा मति पूरी। उपर्युक्त एक ही दोहे में निदान, पथ्य और औषधि तीनों ही बता दी गई हैं।
संसार के सबसे बड़े वैद्य, सबसे बड़े गुरु शंकरावतार श्री हनुमान जी ने कितना सुंदर निदान किया, कितना सुंदर एवं सरल पथ्य बताया और सर्वोत्तम दवा भी बता दी, परंतु फिर भी रावण का रोग तो बिल्कुल दूर नहीं हुआ। इसमें हनुमान जी की ही कमी है क्या? शिष्य के दोष यदि दूर न हो तो क्या यह गुरु की कमी हो सकती है? प्रश्न तो यह है कि शिष्य में अपना दोष दूर करने की वृत्ति है कि नहीं। हनुमान जी की बात सुनकर रावण हंसने लगा। वैद्य यदि रोग और दवा बताता है तो रोगी हँसते थोड़ा ही है, वह तो गंभीर हो जाएगा। लेकिन गोस्वामी जी ने लिखा कि रावण ज़ोर से हंसने लगा। आश्चर्य है कि वैद्य तो गंभीरता से बोल रहा है और रोगी ज़ोर ज़ोर से हंस रहा है। हनुमान जी ने तो कहा था कि तमोगुणी अभिमान छोड़ दो, लेकिन उसका अभिमान तो और बढ़ गया। इसीलिए अगला शब्द है महा अभिमानी बोला बिहसी महा अभिमानी और खूब हंस कर कहने लगा, मिला हम ही कपि गुड़ बड़ ज्ञानी, तुम तो अपने को मेरा गुरु समझते हो, गुरु की तरह तुम बोल रहे हो, बंदर ही मुझे गुरु मिला है क्या? मन के जितने दोष होते हैं, मन के जितने रोगी होते हैं, वे अपने को वैद्य समझते हैं और वैद्य को रोगी समझते हैं। रावण ने कहा, मृत्यु निकट आई खल तो ही, लागे सी अधम सिखावन मोही। हनुमान जी ने सोचा कि अभी तक तो वैद्य रोगी को बताता था कि तुम्हारी मृत्यु कब होगी, अब तो रोगी ही बता रहा है कि वैद्य मरने वाला है। हनुमान जी समझ गए, सब बेकार है, इस रोगी को असाध्य रोग है, कितनी भी बढ़िया दी जाए, बढ़िया दवा दी जाए, सब बेकार है। जो वैद्य की बात पर विश्वास ही न करे उसके मन का रोग कहाँ से दूर होगा। हनुमान जी ने यही कहा कि मृत्यु तो होगी, लेकिन किसकी होगी इसका पता बाद में चलेगा। मन के रोगी की सबसे बड़ी समस्या यही है जो रावण की थी कि पूरी लंका में हनुमान जी के संदर्भ में रावण हनुमान जी को रोगी समझता था और अपने को वैद्य समझता था। आगे चलकर जब रावण ने हनुमान जी की पूंछ में कपड़ा लपेटकर घी तेल डालकर आग लगा देने का आदेश दिया तो किसी ने पूछा कि क्या बदले में यह दंड दे रहे हैं क्या? रावण ने कहा कि मैं तो बंदर की चिकित्सा कर रहा हूँ, इलाज कर रहा हूँ। गुरु शिष्य को यही उपदेश करता है कि अभिमान छोड़ दो और दूसरा उपदेश यही देता है कि ममता छोड़ दो। अहमता और ममता, यही मनुष्य का सबसे बड़ा विकार है। जितना बड़ा अहम होगा व्यक्ति उतना ही बड़ा दुखी होगा, यह निश्चित बात है। अहंकार के लिए रामायण में बड़ा सुंदर दृष्टांत दिया गया।
यदि कहीं आपको फोड़ा हो जाए तो फोड़ा भी शरीर का एक भाग है, शरीर में ही फोड़ा हुआ है, पर अंतर क्या है? अगर आप शरीर के अन्य भागों को स्पर्श कीजिए तो आपको कष्ट नहीं होगा, परंतु फोड़ा यदि जरा सा भी छू जाए तो पीड़ा होने लगती है। ज्यों ज्यों भोग बढ़ते हैं, व्यक्ति दुखी होता जाता है। ऐसे व्यक्ति को क्या कहा जाए? उसको अहंकार का फोड़ा हुआ है और जहाँ वह फोड़ा छू जाता है, व्यक्ति तिलमिला जाता है। गोस्वामी जी ने कहा, जिमी शिशु तन व्रण होई गोसाई, मातु चिराव कठिन की नाई। यद्यपि प्रथम दुख पावई, रोवई बाल अधीर, व्याधि नास हित जननी, गनति न सो शिशु पीर। तिमि रघुपति निज दास कर, हर ही मान हित लागी। तुलसीदास ऐसे प्रभुई, कस न भजहु ब्रह्म त्यागी। शरीर में फोड़ा होने पर प्रसन्न नहीं होना चाहिए कि यहाँ से तो शरीर ऊपर उठा हुआ है, बहुत बढ़िया हुआ कि अंग फूल गया है। उसी प्रकार से अभिमान का फोड़ा जब हो जाए तो समझ लेना चाहिए कि यह फोड़ा बड़ा दुख देगा, इसे मिटाने की आवश्यकता है। गोस्वामी जी ने बहुत बढ़िया बात कही कि भगवान राम कौशल्या जी और सुमित्रा जी का उतना ध्यान नहीं रखते थे जितना कैकई जी का। तो क्या उनकी अपेक्षा कैकई जी श्रेष्ठ थी? कैकई के चरित्र में अधिक श्रेष्ठता थी क्या? जब वन जाने लगे तो कैकई से दो बार मिले, कौशल्या जी से एक बार मिले और सुमित्रा जी से मिले ही नहीं। तो लगता है कि सबसे श्रेष्ठ कैकई, उसके बाद कौशल्या और सबसे नीचे सुमित्रा जी हैं। गोस्वामी जी ने कहा कि कैकई जी का इतना अधिक ध्यान श्री राम क्यों रखते हैं? तात मातु को मन जुगवत, ज्यो निज तन मरम उठाऊ। जैसे शरीर में फोड़ा हो जाए तो व्यक्ति सावधान रहता है कि कोई छूने ना पावे, कोई जरा सी ठेस लगने ना पावे। उसी प्रकार से कैकई जी में ऐसा अहंकार का फोड़ा था कि श्री राम जानते थे कि अगर जरा सी ठेस लगेगी तो यह बिल्कुल तिलमिला उठेंगी। उसी फोड़े से मंथरा ने छेड़खानी कर दी। कैकई जी तो राम का राज तिलक सुनकर बड़ी प्रसन्न थी कि राम सब माताओं को बराबर चाहते हैं। कौशल्या सम सब महतारी, राम ही सहज सुभाए पियारी। मोह पर कर ही सनेहु विशेषी, मैं करी प्रीति परीक्षा देखी। सब माताओं को बराबर चाहते हैं, यहाँ तक तो ठीक था, परंतु मुझे अधिक चाहते हैं, यही फोड़ा था जिसको मंथरा ने छू दिया और कह दिया, रहा, रहा प्रथम अब ते दिन बीते, समौ फिरे रिपु होई परीते। भूल जाइए, अब वह बात नहीं रह गई। अब वे आपको अधिक नहीं चाहते, अब वे अपनी माँ को अधिक चाहते हैं, अर्थात सुमित्रा जी को चाहते हैं। ऐसा फोड़ा दुखा कि कैकई जी तिल मिला गई और बोली, कि अब तो मैं बदला लेकर दिखाऊँगी। जो जितना दुखी दिखाई दे तो उसमें उतनी अहमता होगी या ममता होगी। यह निश्चित मानिए कि आपकी अहमता जितनी बड़ी होगी, उतनी ही छोटी से छोटी बातों पर आपको लगेगा कि मेरा अपमान हुआ। यही अहमता है। दुख का दूसरा बहुत बड़ा कारण है ममता। ममता का जितना विस्तार होगा, उतना ही व्यक्ति दुखी होगा। परशुराम जी और लक्ष्मण जी के संवाद में यदि आप ध्यान से देखें तो यही पाएँगे। परशुराम जी उस युग के बहुत बड़े महापुरुष थे। अगर उनके जीवन में भी क्रोध विद्यमान है तो क्यों विद्यमान है? क्षोभ है तो क्यों है? उन्होंने विवाह नहीं किया तो पत्नी आदि में ममता भी नहीं थी। जब है ही नहीं तो ममता का प्रश्न ही क्या है? न तो उन्होंने राज्य पद ही स्वीकार किया। लेकिन बड़ी विचित्र बात है कि वही अहम और मम परशुराम जी में विद्यमान है। अहम और मम का दुख क्या है? लक्ष्मण जी ने बड़ी विनम्रता से परशुराम जी को बतला दिया कि उनके दुख का कारण क्या है। श्री राम से परशुराम जी ने कहा कि मुझसे लड़ना होगा। श्री राम ने पूछा कि महाराज, क्या बिना लड़े आप शांत हो सकते हैं? तो कहने लगे कि हाँ एक उपाय है, करु परितोष मोर संग्रामा, नाहित छाड़ कहाउ रामा। तुमने जो अपना नाम राम रख, रख लिया है, बस इसको छोड़ दो तो मैं शांत हो जाऊँगा। यहाँ बड़ी विचित्र बात है। आए तो थे धनुष के लिए लड़ने। यदि वे यह कहते कि इस टूटे हुए धनुष को जोड़ दो तो मैं शांत हो जाऊँगा, तब तो समझ में आने वाली बात थी। परंतु वे धनुष को भूल गए और कहने लगे कि तुम अपना नाम बदल लो। बस उनकी कमज़ोरी प्रकट में आ गई कि नाम तो धनुष का था, पर सारा दुख तो इस बात का था कि यह नया राम कहाँ से पैदा हो गया। यह रोग तो बहुत व्यापक है। आप यदि अपने पुत्र का वही नाम रख दें जो पड़ोस में है तो पड़ोसी ऐसे घूर कर देखते हैं कि अच्छा लगता है इसने वही नाम रखकर मेरी महिमा को कम कर दिया। सत्य तो यह है कि उनको ऐसा लगा कि केवल मेरा ही नाम राम रहे, कोई दूसरा राम न होने पाए। यह नाम का चक्कर तो बड़ा दुख देता है। जो व्यक्ति नाम का अभिमान पाल लेगा, वह कितना भी अच्छा क्यों न हो, उसको क्रोध ज़रूर सताएगा। दूसरा दोष है ममता का। बहुत बढ़िया निदान किया लक्ष्मण जी ने। परशुराम जी से पूछ ने पूछा कि धनुष किसने तोड़ा? यदि सीधी भाषा में कहें तो श्री राम को कहना चाहिए था कि मैंने तोड़ा, परंतु दोनों रामों में यही तो अंतर है। एक राम में मैं था और दूसरे राम में मैं बिल्कुल नहीं था। भगवान श्री राम ने परशुराम जी से कहा कि यदि सारा झगड़ा नाम ही का हो तो भी नाम आपका ही बड़ा है, मेरा नाम तो छोटा ही है। उन्होंने संकेत किया कि राम मात्र लघु नाम हमारा, परसु सहित बड़ नाम तुहारा। प्रत्येक व्यक्ति अपने नाम को बड़ा बनाना चाहता है, परंतु एक प्रभु ही ऐसे हैं जो कहते हैं कि मेरा तो छोटा सा दो ही अक्षर का राम नाम है। आप तो अकेले राम थोड़े ही हैं, आप तो परशुराम हैं, इसीलिए मैं आपकी तुलना कैसे कर सकता हूँ। इसका अर्थ यह है कि अगर और वस्तुओं का अभिमान नहीं है तो अभिमान हो गया नाम को लेकर के, अभिमान हो गया अपने ब्रह्मचारी होने का। जब वे भगवान श्री राम से अपना परिचय देते हैं तो कहते हैं कि मैं बाल ब्रह्मचारी हूँ। इतने सद्गुण होते हुए भी उनमें अभिमान है और इसीलिए उनको अति शीघ्र क्षोभ उत्पन्न होता है। भले ही वे इतने ऊंचे रहे हों, लेकिन अहंकार होगा तो दुख और क्रोध कभी नहीं मिटेगा। और जब भगवान राम बोले तो कहा, नाथ संबुधनु भंज निहारा, हो ही के एक दास तुम्हारा। शंकर जी का धनुष तोड़ने वाला कोई होगा? इसका मतलब है कि यदि कोई महत्वपूर्ण व्यक्ति होता तो उसका नाम बताते, परंतु वह कोई होगा माने कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो नगण्य है। आप किस चिंता में पड़ गए कि वह कौन है? वह कोई महत्वपूर्ण व्यक्ति नहीं कि जिसका नाम जाना जाए। अरे कोई होगा, वह कोई ऐसा महान व्यक्ति नहीं है कि जिसकी खोज में आप जैसा महापुरुष चला आया। और मैं आपको यह भी विश्वास दिलाता हूँ कि कोई होगा भी तो आपका एक सेवक ही होगा। एक बहुत बड़ा सत्य श्री राम ने बता दिया कि तोड़ने वाला व्यक्ति शत्रु होगा तो उसमें अभिमान होगा, परंतु यदि किसी व्यक्ति ने आपके सेवक के रूप में यह कार्य किया हो तो वह आपका दास ही होगा, शत्रु नहीं। परंतु परशुराम जी तो इस भाषा को बोलने और सुनने के अभ्यस्त नहीं थे। उनको लगा कि श्री राम तो बड़ी गोलमाल बात कर रहे हैं। सुनहु राम जेहि शिव धनु तोरा, सहस बाहु सम सो रिपु मोरा। वह तो सहस्र बाहु के समान मेरा शत्रु है। अब भी वे नहीं समझ रहे हैं कि श्री राम तोड़ने वाले हैं। यदि वे तोड़ने का अहंकार रखते होते तो तुरंत कह देते कि मैंने तोड़ा। परशुराम जी ने कहा कि किसने तोड़ा है, वह समाज से अलग हो जाए। लक्ष्मण जी समझ गए कि अब तो मैं ही इनको इनकी भाषा में ही समझाऊं तो समझेंगे, श्री राम की भाषा से नहीं समझेंगे। और ऐसी वाणी उन्होंने पकड़ ली कि यदि प्रारंभ में ही परशुराम जी का ध्यान चला गया होता तो समस्या न आती। उन्होंने कहा कि आप इतने क्रुद्ध होकर सभा में क्यों आए? बोले कि दिखाई नहीं दे रहा कि हमारे गुरु जी का धनुष टूटा पड़ा है। लक्ष्मण जी को हंसी आ गई कि गुरु जी को क्रोध नहीं आया और चेले जी को क्रोध आ गया। गुरु जी का धनुष टूटा तो गुरु जी को क्रोध आना चाहिए था, परंतु नहीं आया। पकड़ लिया कि इनको ममता वाला रोग है। लक्ष्मण जी ने कह दिया, बहु धनु बहु धनु ही तोरी लरिकाई, कबहु न असी रिस कीन्ही गुसाई। एही धनु पर ममता के ही हेतु।
परशुराम जी ने स्त्री से ममता हटा ली, राज्य से ममता हटा ली और धनुष से ममता जोड़ ली। यह उनकी कौन सी बुद्धिमत्ता है? अतः वे बड़े अशिष्ट से लगते हैं। पर मैंने देखा कि घर द्वार छोड़कर साधु हो गए, पर वे कभी कभी आसन और कमंडलू को लेकर भी लड़ पड़े। यदि पत्नी और परिवार लड़ने के लिए नहीं है तो लड़ने के लिए उपायों की कमी थोड़ी ही है। तुम मेरे आसन पर कैसे बैठ गए? तुमने मेरा कमंडलू कैसे छू लिया? इसका अभिप्राय है कि ममता के लिए यह आवश्यक थोड़े ही है कि ममता किसी बहुत बड़ी वस्तु से हो। अरे ममता तो बहुत छोटी सी वस्तु से भी व्यक्ति जोड़ लेता है। धनुष ने गुरुजी से पाठ सीख लिया था। इसीलिए तो वह धन्य हो गया। किसी ने शंकर जी से पूछा कि आपका धनुष किसी ने तोड़ दिया और आपको क्रोध नहीं आया? जनक जी धनुष की पूजा करते थे तो आपको प्रसन्नता होती थी, पर कोई उसे तोड़ दे तो क्षोभ होना चाहिए। हंसकर शंकर जी ने कहा कि जब मैंने धनुष को छोड़ दिया तो अब उसको चाहे कोई पूजे, चाहे कोई तोड़ दे, मुझे उससे क्या? यह बहुत पते की बात है। जब वस्तु से ममता हट गई तो उसका कोई उपयोग कर रहा है? इससे तो उसका क्या कोई उपयोग कर रहा है? इससे क्या प्रयोजन? कुछ लोगों को यह भी पता लगाने की चिंता बनी रहती है कि मैंने अमुक वस्तु किसी को दी थी, अब वह उस वस्तु का क्या उपयोग कर रहा है। यह तो व्यर्थ की बात है। जब दे दिया तो ममता भी छोड़ देनी चाहिए। जब धनुष टूट गया तब जनक जी भी तो बड़े प्रसन्न हो गए कि चलो बड़ा अच्छा हुआ, सीता का विवाह हो जाएगा। लक्ष्मण जी ने कहा कि महाराज, आपने इस टूटे हुए धनुष से ममता जोड़ ली। कवितावली रामायण में लक्ष्मण जी परशुराम जी से पूछते हैं, रावरी पिनाक में सरीकता कहाँ रही? आपका धनुष में साझा कहाँ से आ गया? इसमें तो आप साझेदार कभी नहीं थे। मूल सूत्र यह है कि इतने बड़े महापुरुष के जीवन में भी अगर क्रोध की समस्या बनी हुई है तो अहम और मम बना हुआ है, वह अहम चाहे कितना भी बढ़िया हो और ममता चाहे कैसी भी क्यों ना हो, उसके मिटे बिना कल्याण नहीं। यदि नहीं मिटी तो चोट लगे बिना नहीं रह सकती है। परशुराम जी प्रसन्न कब हो गए? देखिए, ये उल्टी बात हो गई। उनको सब लोग प्रणाम कर रहे हैं। श्री राम तथा लक्ष्मण जी ने भी प्रणाम किया, तब भी क्रोध शांत नहीं हुआ। क्रोध बढ़ रहा है और अंत में जब हार गए तो क्रोध शांत हो गया। ऐसा क्यों हुआ? उन्होंने हार को हार के रूप में नहीं देखा। उन्होंने देखा कि चलो बहुत अच्छा हुआ, रोग का निदान हो गया, हार गई माने अहम टूट गया। विजेता होने से विजेतापन होने का गर्व होता है। वे धनुष अपने कंधे पर लिए हुए थे, उसे भी श्री राम को दे दिया और कहा कि इस धनुष को तो तुमने तोड़ ही दिया, अब मेरे धनुष को भी तुम खींच दो।
धनुष का खींचा जाना मानो ममता का समर्पण था, श्री राम को अर्पण था। अगर उन्होंने इसको हार के रूप में देखा होता तो तिलमिला जाते, अहम होता तो ज़रूर तिलमिला जाते। पर ऐसा अहम समाप्त हो गया कि भरी सभा में श्री राम की जय जयकार करने में उनको रंचमात्र भी संकोच नहीं हो रहा है। समस्त राजाओं ने स्वयं श्री राम ने जिनके चरणों में प्रणाम किया, उन्हीं परशुराम जी के शरीर में भरी सभा में रोमांच हो रहा है और गदगद भाव से जाना राम प्रभाव तब पुलक प्रफुल्लित गात, जोरी पानी बोले वचन हृदय न प्रेम अमात। श्री राम के समक्ष हाथ जोड़ दिया, यह क्या हुआ? आज सच्ची निराभिमानता आ गई। हम अवस्था में बड़े हैं, जाति में बड़े हैं, संसार की पूज्यता में बड़े हैं, लेकिन नन्हे से किशोर दिखाई देने वाले राम के समक्ष हाथ जोड़ लिया। स्तुति की कि जय रघुवंश बनज बन भानु, गहन दनुज कुल दहन कृसानु। राम तुम्हारी जय हो, जय सुर विप्र धेनु हितकारी, जय मद मोह कोह भ्रमहारी। धन्य हैं आप आप मद मोह क्रोध और भ्रम को दूर करने वाले हैं। सेवक सुखद सुभग सब अंगा, जय शरीर छवि कोटि अनंगा, जय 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 की झड़ी लगा दी। परशुराम जी ने नव बार जय जय शब्द का उच्चारण किया। किसी ने पूछा कि एक बार जय कह चुके थे तो फिर नौ बार जय शब्द की धुन आपने क्यों लगाई? उन्होंने यही कहा कि श्री राम ने मेरी स्तुति करते हुए कहा था कि देव एक गुण धनुष हमारे, नवगुण परम पुरीत तुम्हारे। हम तो आपसे हर तरह से छोटे हैं, हम में तो कोई गुण नहीं है, एक गुण है, वह भी धनुष में ही है। आपने कहा था कि मुझमें नौ गुण हैं तो मैंने उन नौ गुणों को आपको ही वापस कर दिया, क्योंकि गुण रहेगा तो उससे गुणाभिमान होगा। इसीलिए अब वे गुण भी मुझमें नहीं हैं, वे सभी गुण पूरी तरह अर्पित हैं। अहमता और ममता छूट गई और उनका समस्या का समाधान हो गया। कैकई जी की समस्या भी अहमता है, जैस अर्थात कैकई का मैं। कोई अच्छे से अच्छा व्यक्ति भी क्यों ना हो, जब तक वह अपनी अहमता और ममता को समेटने की चेष्टा नहीं करेगा, तब तक वह धन्य नहीं हो सकता। हनुमान जी ने रावण से कहा कि तमोगुणी अभिमान छोड़ दो, और रावण ने कहा कि इस बंदर की पूंछ में आग लगा दो। यह चला था मेरी अहमता को छुड़ाने, तो यह मेरी अहमता क्या छुड़ाएगा? मैं ही इसका इलाज किए देता हूँ। ममता बड़ी दुखदाई है जो इस बंदर में है। बंदरों की सबसे बड़ी ममता पूंछ में ही हुआ करती है। तो रावण ने सोचा कि मुझ जैसे ज्ञानी के पास आकर भी यदि इसकी ममता नष्ट नहीं हुई तो रावण के पास आने का क्या लाभ हुआ।
कपि के ममता पूछ पर सब ही कहूँ समुझाई, तेल बोरी पट बांधी, पुनि पावक देहु लगाई। जब मेरे पास आया है तो मैं चाहता हूँ कि यहाँ से लौटे तो ममता शून्य हो लेकर लौटे। हनुमान जी हंसे और लगे अपनी पूंछ बढ़ाने। पूंछ माने ममता। ममता को बढ़ाना अच्छा है कि घटाना अच्छा है? याद रखिए, बुद्धिमान वह है, जीवन की कला उसके पास है, जो चाहे तो अपनी ममता को फैला दे और चाहे तो समेट ले। फैलाने और समेटने दोनों की कला जाननी चाहिए। रावण ने आश्चर्य से देखा कि इस बंदर की ममता तो बढ़ती ही जा रही है, लेकिन हनुमान जी की ममता बढ़ती है तो कहाँ जाती है? ममता बढ़ानी है तो जननी जनक बंधु सुत दारा, तनु धनु भवन सुहृद परिवारा, सब कई ममता ताग बटोरी, मम पद मन ही बाँध बरी डोरी। ममता भगवान में बढ़ती जाए तो इससे बढ़िया बात और नहीं हो सकती। ममता का सदुपयोग हनुमान जी के पास है। पूंछ तो जली नहीं, पर रावण की लंका जल गई। क्यों? रावण के मन में गर्व था कि मैं रावण हूँ और यह मेरे सोने की लंका है। हनुमान जी ने बता दिया कि तुमने ममता को चार सौ कोस की लंका में फैला तो दिया, परंतु समेटना तुम जानते ही नहीं, इसीलिए जलेगी तो तुम्हारी ममता ही जलेगी। वस्तुतः ममता तो रावण में ही थी, हनुमान जी की ममता केवल प्रभु राम में ही है। रावण स्वयं रोगी होते हुए वैद्य की दवा करने लगा तो ऐसे रोगी का रोग कैसे दूर होगा? यह केवल रावण ही की बात नहीं है, हम सब लोगों का स्वभाव भी यही है कि जब अभिमान दिखाई देगा तब दूसरे में दिखाई देगा, जब ममता दिखाई देगी तो दूसरे में दिखाई देगी। मुझे वह संस्मरण नहीं भूलता कि कथा के पश्चात मैं गाड़ी में बैठने लगा तो एक सज्जन बोले कि आपको कष्ट तो होता होगा, कष्ट आपको कष्ट तो होगा, थोड़ा रुक जाइए, जब कुंभकर्ण आ जाए तब जाइएगा। उस दिन कथा का प्रसंग था कि कुंभकर्ण अभिमान है। उन्होंने कथा का प्रसंग पत्नी से जोड़ते हुए कहा कि कुंभकर्ण आए तब न जाएं। जब पत्नी आई तो दूर से दिखाया कि कुंभकर्ण चला आ रहा है। जब पत्नी समीप आई तो आते ही उसने भी पहला वाक्य यही कहा कि आज की कथा में तो आपका ही वर्णन हो रहा था। इस प्रकार पति को लग रहा था कि पत्नी कुंभकर्ण है और पत्नी को लग रहा था कि पतिदेव कुंभकर्ण है। किसी को भी यह नहीं लग रहा था कि अभिमान का कुंभकर्ण हमारे जीवन में भी है। सच्ची बात यह है कि जब हमारे सारे दोष ही दूसरे में ढूंढेंगे तो हमारे दोष कैसे दूर होंगे।
संकेत आता है कि नारद जी को रोग हो गया। नारद जी ने काम को जीत लिया तो सोचने लगे कि क्या इतना बड़ा काम किसी ने किया। याद आया कि शंकर जी का नाम लिया जा सकता है, परंतु सोचने लगे कि शंकर जी मेरी बराबरी क्या करेंगे। अरे, उनको तो काम पर क्रोध आ गया था। शंकर जी ने काम को तो जीत लिया, लेकिन क्रोध से हार गए। महान तो मैं हूँ, जिसने काम को जीत लिया और काम पर क्रोध भी नहीं किया। अभिमान का डमरुआ आ गया। काम को जीतने के बाद नारद जी शंकर जी के पास गए और अपनी बात कह सुनाई और सोचने लगे कि देखें इनको कैसा लगा। नारद जी रोगी हो गए और शंकर जी तो वैद्य हैं। तुम त्रिभुवन गुरु वेद बखाना। नारद जी ने शंकर जी को राम कथा के स्थान पर काम कथा सुनाई कि मैंने कैसे काम को हराया। जो अभिमानी होगा उसको चिंता होगी कि मेरी बात जमी कि नहीं जमी। यदि वक्ता को इस बात की चिंता है तो ऐसा वक्ता तो अभिमान से ग्रस्त है। शंकर जी बोले नहीं, गंभीर हो गए। नारद जी ने सोचा कि मैं तो पहले ही जानता था कि मुझसे ईर्ष्या हुए बिना नहीं रहेगी। रोगी को वैद्य में रोग दिखाई दे रहा है। पूछा कि आपको कथा कैसी लगी? शंकर जी ने तो ऐसा वाक्य कह दिया कि ऐसी कथा भगवान को मत सुनाइएगा, मुझे आपको प्रणाम करने में संकोच नहीं है। बार बार बिन मऊ मुनि तो ही जिमि यह कथा सुनायहु मोही, तिमि जनि हरि ही सुनाओ कब हुई। चले हूँ प्रसंग दुरायो तब ही। जब हम नारद जी को पक्का हो गया कि मुझे रोक रहे हैं कि किसी से मत कहना, इनको ज़रूर मुझसे ईर्ष्या हो गई है। ये बिल्कुल नहीं चाहते हैं कि संसार में मेरा यश फैले। रोगी पहुँच गया भगवान के पास। भगवान ने भक्त की चिकित्सा की। दो तरह से चिकित्सा की जाती है कि या तो रोग को दबा दीजिए या फिर रोग को उभार कर मिटा दीजिए। शंकर जी ने कहा कि रोग दब जाए, परंतु रोग दबा नहीं और बढ़ गया। भगवान ने सोचा कि पहली पद्धति काम नहीं आई तो अब रोग को बढ़ाकर दवा करें। फिर ऐसा रोग बढ़ाया कि जीत कर आए थे काम, क्रोध और लोभ तीनों को, और हार गए काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद और मत्सर छवों से। भगवान ने कहा कि अब अपने को पूरी तरह से देख लो। नारद जी को इतना कष्ट इसीलिए भोगना पड़ा कि उन्होंने वैद्य में ही रोग को देखा। बाद में जब भगवान की पद्धति से नारद जी का रोग दूर हुआ तो भगवान से कहने लगे कि प्रभु, मैंने तो आपको बड़े कठोर शब्द कह दिए थे, मेरा पाप कैसे मिटेगा? भगवान ने हंसकर कहा कि तुमने मुझे जो कुछ कहा उसकी चिंता छोड़ दो। अगर चाहते हो कि हृदय में विश्राम हो तो जपहु जाई शंकर सतनामा, हो ही हृदय तुरत विश्रामा। अनर्थ की जड़ तो यही थी कि तुमने शंकर जी में ईर्ष्या देखी, अभिमान देखा, उन्हीं से तुमने द्वेष किया, इसीलिए तुम रोगी हुए। अब शंकर जी के नाम का जप करो तो तुमको विश्राम की प्राप्ति होगी। जब तक हम दूसरों के दोषों को ही देखते रहेंगे तब तक हमारे दोष नहीं मिटेंगे।
जैसे आप घर से बाहर निकलने से पहले सामने दर्पण देखते हैं तो दर्पण आपका दोष बताता है। अगर आपके बाल बिखरे हुए हैं तो दर्पण में आप देख लीजिए, आपकी आंखों में कोई गंदगी है, शरीर पर कहीं गंदगी हो तो दर्पण दिखा देगा, क्योंकि दर्पण हमारा मित्र है और वह चाहता है कि लोगों की दृष्टि में इनकी मलिनता ना आए। दर्पण हमें मलिनता और गंदगी धोने का संदेश देता है। हम बाल ठीक कर लेते हैं, मलिनता साफ कर देते हैं। शरीर के संदर्भ में तो हम दर्पण का प्रयोग करते हैं, परंतु अपने अंतर जीवन के संदर्भ में दर्पण का प्रयोग नहीं करते। गोस्वामी जी ने बड़ा सुंदर संकेत दिया अयोध्या कांड के पहले दोहे में। यदि भीतर देखना है तो बुद्धि या विवेक को तो आंखें बनाइए और अंजन किसे बनाएंगे? बालकांड के प्रारंभ में गोस्वामी जी ने कहा कि गुरुजी जरा अपने चरणों की धूली दे दीजिए, मैं अंजन लगा लूं। अंजन काहे के लिए है? गुरुपद रज मृदु मंजुल अंजन, नयन अमीय दृग दोष विभंजन। गुरु के चरणों की रज आंखों के दोषों को दूर करने वाली विचित्र जड़ी है, दिव्य औषधि है। गुरुदेव कृपा कीजिए। गुरुजी ने आंख के लिए वह अंजन दे दिया। बालकांड पूरा लिख गए। लेकिन जब अयोध्या कांड प्रारंभ करने लगे तो फिर गुरुदेव से कहा कि चरणों की धूली दे दीजिए। गुरुजी ने कहा कि क्या हो गया, एक बार तो पहले धूली दे ही दी थी। कहा कि हाँ गुरुजी, वह तो अंजन लगाकर आंख ठीक करने के लिए दी थी, अभी दर्पण को साफ करना बाकी है, अब जरा पुनः धूली दे दीजिए तो मैं दर्पण को उससे रगड़ कर चमका लूं। गोस्वामी जी का सूत्र क्या है? श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधारी। और इसका तात्पर्य यह है कि मन को पहले शांत करें, मन की मलिनता को पहले मिटाएं और फिर बुद्धि की आंखों से यदि अपने मन में झांक करके देखें तो दिखाई देगा कि हम में कितने दोष हैं और हम उनको जब मिटाएंगे तब हमारे जीवन में मन की स्वच्छता आएगी। हम अंतर जीवन को पहचानेंगे, तभी उसका प्रकाश हमारे जीवन को प्रकाशित कर सकता है। जब दर्पण स्वच्छ हो जाएगा तो केवल हम ही नहीं दिखाई देंगे, भगवान भी दिखाई पड़ेंगे। कोई यदि सामने बैठा हो तो आंख से दिखाई देगा, लेकिन जो हृदय में बैठा हुआ है वह तो दर्पण में ही दिख सकता है। ईश्वर तो हृदय में ही बैठा हुआ है। अगर अपने मन के दर्पण में देखें तो अपने दोष दिखाई देंगे और ईश्वर के गुण दिखाई देंगे। आगे की चर्चा अगले प्रसंग में की जाएगी। नारायण नारायण।